आज हम देखेंगे शतांश और हज़ारवाँ के उदाहरण। अध्यापक ने अक्षय की लंबाई मापी। लंबाई थी 145 सेंटीमीटर। अध्यापक ने अक्षय को इसे मीटर में व्यक्त करने के लिए कहा। अक्षय ने लंबाई लिखी एक दशमलव चार पाँच मीटर। क्या उसने लंबाई सही प्रकार से व्यक्त की है? चलिए 145 सेंटीमीटर को मीटर में व्यक्त करें। जैसा कि आप जानते होंगे कि 100 सेंटीमीटर बराबर एक मीटर है, यानी कि एक सेंटीमीटर का एक भाग ऐसे 100 भाग होते हैं एक मीटर। इसे देखकर हम कह सकते हैं कि एक सेंटीमीटर बराबर एक शतांश मीटर। इस प्रकार 145 सेंटीमीटर बराबर 145 शतांश मीटर। जब हर 100 हो, तब हम अंश के दाईं ओर के दो स्थानों को छोड़कर दशमलव बिंदु यानी decimal पॉइंट रखते हैं। इस तरह से 145 सेंटीमीटर बराबर 1.45 मीटर। आइए इसे दूसरे तरीके से समझें। 145 सेंटीमीटर बराबर 100 सेंटीमीटर धन 45 सेंटीमीटर। चूँकि 100 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर और 45 सेंटीमीटर बराबर 45 शतांश मीटर यानी कि 0.45 मीटर, इसलिए 145 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर धन 0.45 मीटर यानी कि 1.45 मीटर। इस प्रकार अक्षय ने मीटर में लंबाई को सही प्रकार से व्यक्त किया है। अगला उदाहरण, रिया अपनी माँ के साथ सब्ज़ी मंडी गई। उसे एक तरबूज खरीदना था। उसने दो तरबूज पसंद किए। एक का वज़न था तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम और दूसरे का वज़न था तीन दशमलव दो तीन किलोग्राम। माँ ने रिया से पूछा, कौन से तरबूज का वज़न ज़्यादा है? तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम वाले तरबूज का या तीन दशमलव दो तीन किलोग्राम वाले तरबूज का? इस पर रिया का सही जवाब क्या होना चाहिए? यहाँ हमें दोनों तरबूजों के वजनों की तुलना करनी है। तरबूजों के वज़न दशमलव संख्याओं में व्यक्त किए हैं। किन्हीं भी दो दशमलव संख्याओं की तुलना करने के लिए पहले हम इसके पूर्ण भाग की तुलना करते हैं। जिस दशमलव संख्या का पूर्ण भाग बड़ा, वह संख्या बड़ी होती है। यहाँ तीन दशमलव दो पाँच नौ का पूर्ण भाग तीन है और तीन दशमलव दो तीन का पूर्ण भाग भी तीन ही है, यानी कि दोनों के पूर्ण भाग बराबर हैं। ऐसी स्थिति में हम दशांश स्थान के अंक की तुलना करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, दोनों संख्याओं में दशांश स्थान पर अंक दो है, इसलिए हम शतांश स्थान के अंकों की तुलना करेंगे।
यहाँ तीन दशमलव दो पाँच नौ के शतांश स्थान पर पाँच है और तीन दशमलव दो तीन के शतांश स्थान पर तीन है। चूँकि पाँच शतांश तीन शतांश से बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि तीन दशमलव दो पाँच नौ तीन दशमलव दो तीन से बड़ी संख्या है। इसलिए रिया का जवाब होना चाहिए तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम। अगला उदाहरण, एक परीक्षा में अनुराग को 40 में से 29 मार्क्स मिले। प्राप्त मार्क्स को भिन्न के रूप में निरूपित कर इसका दशमलव रूप प्राप्त करें। अनुराग को 40 में से 29 मार्क्स मिले, इसलिए प्राप्त मार्क्स की भिन्न होगी उनतीस बटे चालीस। आइए इसे दशमलव रूप में व्यक्त करें। इसके लिए हमें उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करनी होगी, जिसका हर 10, 100 या हजार हो। क्या आप बता सकते हैं उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न क्या होगी, जिसका हर 10, 100 या हजार जैसी संख्या हो? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम किसी भी प्रकार से उनतीस बटे चालीस का हर 10 या 100 नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम उनतीस बटे चालीस के अंश उनतीस और हर चालीस को 25 से गुना करें तो हमें उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न सात सौ पच्चीस बटे हजार प्राप्त होती है, जिसका हर हजार है। अब हम सात सौ पच्चीस बटे हजार को शून्य दशमलव सात दो पाँच लिख सकते हैं। यह उनतीस बटे चालीस का दशमलव रूप है। अगला उदाहरण, आकाश ने एक दशमलव शून्य पाँच छह को भिन्न के रूप में एक और सात बटे एक सौ पच्चीस लिखा। क्या आकाश ने दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में सही प्रकार से व्यक्त किया है? यहाँ एक इकाई है, शून्य दशांश है, पांच शतांश है और छह हजारवें है। जैसा कि आप जानते हैं, दाएं से बाएं अंकों का स्थानीय मान दस गुना होता जाता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि पांच शतांश बराबर पचास हजारवें हैं। इस तरह से अब यहाँ कुल छप्पन हजारवें हैं। एक पूर्ण के हजार बराबर भागों में से छप्पन भागों के लिए हम भिन्न छप्पन बटे हजार लिख सकते हैं। अगर हम अंश और हर को आठ से विभाजित करें तो हमें इस भिन्न का सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म प्राप्त होता है सात बटे एक सौ पच्चीस। अब एक इकाई और सात बटे एक सौ पच्चीस भाग मिलाकर भिन्न एक और सात बटे एक सौ पच्चीस लिखा जा सकता है। इसलिए आकाश ने दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में सही प्रकार से व्यक्त किया है। आज हमने देखे शतांश और हज़ारवाँ के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।